Hey guys, hello, hi, सत श्री अकाल, नमस्ते। I hope आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सबका हमारे YouTube channel four in one में welcome है। और आज मैं आपके लिए एक शानदार रेसिपी लेकर आई हूँ। 65 मिनटों में बन के रेडी हो जाता है। आप घर पे मिनटों में बना सकते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, क्रंची बनता है। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं 65। मैं यहाँ पे हरा धनिया फाइन चॉप कर लूँगी। ये देखिए मैंने सारा चॉप कर लिया। मैंने यहाँ पे एक ग्रीन चिल्ली ली है, उसको भी मैं फाइन चॉप कर लूँगी। और मैंने यहाँ पे कुछ गार्लिक और जिंजर लेके रखा हुआ, मैं इन दोनों का एक पेस्ट बना लूँगी कूट करके। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप ये बना रहे हो तो ज़रूर से इस तरीके का पेस्ट बनाइएगा। ये मैंने फूल गोभी ली है, इसके पीस कर लिए हैं इस तरीके से, छोटे छोटे ही मैंने पीस किए। और अभी हमें गोभी को ब्लांच करना है। मैंने यहाँ पे पानी गर्म किया है, उसमें वन स्पून मैंने सॉल्ट ऐड किया है। और अभी हम इसमें गोभी ऐड करेंगे और हमें सिर्फ ब्लांच करना है, बॉयल नहीं करना है यहाँ पे गोभी को। गोभी ब्लांच हो चुका है, मैं इसको यहाँ पे अलग निकाल लूँगी पानी से। और ये स्टेप करने से हमारी गोभी के अंदर सॉल्टी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप बना रहे हो तो ज़रूर से ये कीजिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। गोभी मैंने पानी से निकाल के अलग कर लिया है और अभी हम इसका मसाला बना के रेडी करेंगे। मैंने यहाँ पे बड़ा बाउल लिया है, उसके अंदर मैंने हाफ गिलास पानी ऐड किया है। कुछ मसाले ऐड करेंगे, रेड चिल्ली पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर और ये हमने पेस्ट बना के रखा था अदरक और लहसुन का, ये पेस्ट मैं इसमें ऐड कर दूंगी। मिक्स कर लेंगे, सॉल्ट डाल के इसको मिक्स कर लीजिए। यूँ तो हज़ारों तरीके से बनते हैं ये 65, बट मैंने इस तरीके से बनाई है। मैंने यहाँ पे आमचूर पाउडर ऐड किया है, ग्रीन चिल्ली ऐड किया है, हरा धनिया इसमें ऐड किया और मैंने थोड़ा सा फ्रूट कलर इसमें ऐड किया है, फूड कलर। आप चाहो तो ऐड कर सकते हैं, वरना कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है।
मसाला यहाँ पे रेडी हो गया, मैं इसके अंदर गोभी को ऐड कर दूँगी और अच्छे से हमें मिक्स करके पाँच मिनट के लिए इसमें रख देना है। इससे गोभी के अंदर तक फ्लेवर पहुँचेगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अभी पाँच मिनट इसको हो चुके हैं, मैं इस गोभी को निकाल के साइड में कर दूँगी। जैसे कि मैंने बताया, सबके अपने अपने तरीके होते हैं सिक्सटी फाइव बनाने के, तो मैंने इस तरीके से बनाए थे और बिलीव मी क्रंची स्पाइसी बहुत ही स्वादिष्ट पकौड़े बन के रेडी हुए थे। मैंने गोभी साइड में किया, उसी पानी के अंदर मैं थोड़ा सा यहाँ पे मैदा ऐड कर दूँगी। तीन बड़ा स्पून हो गए। और मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लावर लिया है, आप चाहो तो राइस फ्लावर भी ले सकते हो। मैंने मैदा और कॉर्नफ्लावर को दोनों को इसमें ऐड किया और हाथों से अच्छे से एक बैटर बना के रेडी कर लेना है। इस इस तरीके से स्मूथ सा घोल बना के रेडी करना है। यहाँ पे घोल बन के रेडी हो चुका है। देखिए इसी तरीके का मुझे चाहिए था। और मैंने अभी कढ़ाई पे ऑयल रख दिया है, ऑयल गर्म हो गया है और मैं अभी पकौड़े एक एक इसमें अच्छे से कोटिंग कर लूँगी और अच्छे से इसमें करके ऐड कर दूँगी। और ये मिनटों में भी बन जाते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट पकौड़े बनते हैं। आप बनाइएगा, अपनी फैमिली को खिलाइएगा, बिलीव मी सबको पसंद आएंगे। इस तरीके से हमें मिक्स करना और इसमें ऐड कर देना है। और यहाँ पे ऑयल को हाई फ्लेम पे गरम कीजिए और फिर इसको स्लो करना है। स्लो टू मीडियम पे ही हमको इन्हें पकाना है, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है। क्रंची बन के रेडी होते हैं इस तरीके से। ये देखिए मैं इसी तरीके से सारे इसमें ऐड कर दूंगी। दो बार में मैंने इस तरीके से बना के रेडी किए थे। और थोड़ा दूर दूर डालिएगा वरना चिपक जाते हैं एक दूसरे में। और धीरे से इनको पलटते हुए सेक लीजिए। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। और आप इन्हें गरम-गरम खाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बने थे ये। मैं इसी तरीके से सारे बना के रेडी कर लूँगी। देखिए बन के रेडी हो गए, मैं इनको निकाल दूंगी प्लेट में।
देखिए मैंने सारे यहाँ पे बना के रेडी कर लिए हैं। लुक एट this, कितना अच्छा कलर आया है। मैंने थोड़ा सा फूड कलर इसमें ऐड किया था। आप कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर इसमें ऐड कर सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा कलर आता है रेड। ये बन के रेडी हो गए हैं पकौड़े। और अभी मैंने कुछ कड़ी पत्ते और ग्रीन चिल्ली को स्लाइस में कट कर लिया। मैं थोड़ा सा इनको फ्राई कर लूँगी कड़ी पत्ते से। इनके ऊपर बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इस तरीके से मैं इनको फ्राई करूँगी और इसके ऊपर थोड़ा सा हम सॉल्ट ऐड करेंगे और ये हम अपने पकौड़े इनके ऊपर डालेंगे 65 के ऊपर इस तरीके से गार्निश कर लेंगे। और अभी इनको खाइएगा आप, ये फ्राई की हुई ग्रीन चिल्ली के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं ये और गरम गरम स्पाइसी बहुत ही मस्त लगते हैं खाने में। ज़रूर से आप बनाइएगा, आपको पसंद आएंगे। तो हमारा 65 बन के रेडी हो गया है Gobi 65।
Gobi 65 बहुत ही स्वादिष्ट बना था, स्पाइसी क्रंची। आप ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। और गर्मा गर्म अपनी फैमिली को खिलाइएगा, बच्चों को, सबको पसंद आएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you for watching.